हेलो दोस्तों, Sunita ke khayali pulao kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे dry masala maggi. इस maggi को बनाना बहुत आसान है और हम एकदम डिफरेंट तरीके से बनाएंगे। इसका टेस्ट आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए देखते हैं। Dry masala maggi बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पानी लिया है। पानी उतना गर्म होना चाहिए कि आपको लगे कि ये बस गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं लेना है ना तो maggi जो है यहीं पे एकदम सॉफ्ट हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे दो पैकेट लिया है फोर्टीन रुपीज़ वाली maggi, और बीच से इसे खोल लिया है इस तरीके से, और इसको हम डिप कर देंगे पानी में। पानी उतना लेना है जितना कि maggi आपका डिप हो जाए। और maggi को हमें कितना सोक करना है जब तक कि हम मसाला की तैयारी ना कर ले। बहुत ज़्यादा इसे सोक मत कीजिएगा ना तो एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। और ये देखिए जो छोटा बचा हुआ था maggi उसे भी मैंने डाल दिया है और इसको थोड़ी देर हम साइड में रखते हैं। गैस ऑन करके मैंने कढ़ाई को गर्म करने के लिए रखा है। इसमें हम दो टेबलस्पून जितना ऑयल डालेंगे और ऑयल में दो बारीक कटे हुए लहसुन डाल देंगे, साथ ही दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल के इसको थोड़ा सा हम फ्राई करेंगे। बस बस हरी मिर्च और लहसुन थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा, मतलब हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा, तो हम इसमें प्याज डाल देंगे। एक बड़ा साइज़ का प्याज को मैंने बारीक काट के लिया है और प्याज को हमें तब तक फ्राई करना है जब तक कि इसका हल्का सा कलर ना चेंज हो जाए। आप प्याज की क्वांटिटी और भी बढ़ा सकते हैं, मतलब कि एक और ज़्यादा भी ले सकते हैं। प्याज से maggi का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और ये देखिए प्याज फ्राई हो गया तो हम इसमें एक चौथाई कप मटर डाल देंगे। फ्रेश मटर का यूज़ किया है मैंने। एक चौथाई कप मैंने ऐसे काट के लिया है गाजर को, उसे भी डाल देंगे। और साथ ही मैंने यहाँ पे एक चौथाई कप ही जो white part आता है Green Onion का उसे डाल दिया है और मिक्स करके एक दो मिनट मैंने इन्हें फ्राई कर लिया था। और अब हम इसमें तीन बड़े साइज़ के टमाटर को बारीक काट के डाल देंगे और साथ ही टेस्ट के अकॉर्डिंग, मतलब सब्ज़ी के हिसाब से नमक डाल के और मिक्स कर लेंगे एक बार अच्छे से। तो ढक के हम टमाटर को सॉफ्ट होने तक पका लेंगे एक से दो मिनट। और तब तक हम क्या करेंगे, यहाँ पे maggi का टेस्ट मेकर जो है और एक masala maggi भी मैं ले रही हूँ, ऑप्शनल है, आप पसंद करते हैं तो डाल सकते हैं। और उनको हम खोल के एक बोल में निकाल लेंगे। और ये देखिए यहाँ पे टमाटर एकदम सॉफ्ट हो गया है, तो हम इसमें आधा टीस्पून के आसपास हल्दी डाल देंगे, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, और जो हमने टेस्ट मेकर और maggi मसाला निकाला था उसे भी यहीं पे ऐड कर देंगे। मसाला को हम फ्राई कर लेंगे आधा मिनट के लिए। और ये देखिए मसाला बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है, इसमें से ऑयल रिलीज़ होने लगा है। तो हम क्या करेंगे, पानी हटा के जो हमने maggi को सोक करके लिया था उसे ले लेंगे, डाल देंगे। अब हमें maggi को मिक्स करना है, तो हल्के हल्के हाथों से हम मिक्स करेंगे। आपने नॉन स्टिक कढ़ाई ली है तो उसमें बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इसमें मसाला नीचे से थोड़ा लगने भी लग जाता है, लेकिन अच्छे से मिक्स करेंगे तो अच्छा हो जाएगा। ये देखिए ऐसे मिक्स करते जाएंगे, हमें बहुत ज़्यादा ज़ोर से नहीं करना है, नहीं तो maggi जो है टूटने लगेगी।
तो यहाँ पे मसाला नीचे से पकड़ने लगा है तो मैं क्या करती हूँ, इसमें दो टेबलस्पून पानी डाल देती हूँ और अब हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही टेस्टी बनती है ये maggi, आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपको भी बहुत पसंद आएगी। और यहाँ पे हमारी maggi रेडी है, ये देखिए बहुत ही अच्छी दिख रही है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो maggi को फटाफट से हम Tomato सॉस के साथ सर्व करेंगे। तो यहाँ पे मैंने हैप्पी इमोजी बनाने की कोशिश की है और ये थोड़ा-थोड़ा दिख भी रहा है। ये देखिए ये रेडी है। तो हम क्या करेंगे, फटाफट से maggi को गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। आप इसे Tomato केचप के साथ खाइएगा, बहुत ही शानदार लगता है इसका टेस्ट। और आज की recipe अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक नई recipe के साथ, तब तक bye, take a good care.